बासमती चावल की कीमतें दस फीसदी गिरीं। विदेशी खरीदारों के स्टॉक फुल होने से निर्यातकों की परेशानी बढ़ी। बासमती चावल की घरेलू कीमतों में तेजी से गिरावट दर्ज की गई है, जबकि निर्यात के लिए लागू होने वाली न्यूनतम निर्यात मूल्य भी न्यूनतम स्तर से नीचे खिसक गया है। ऐसी स्थिति विदेशी खरीदारों के पाकिस्तान से बासमती चावल खरीद लेने और अपना स्टॉक फुल करने के चलते बनी है। इन स्थितियों के चलते घरेलू थोक कीमतों में पंद्रह फीसदी तक की गिरावट दर्ज की गई है। मौजूदा हालातों के मद्देनजर निर्यातकों को संभावित नुकसान से बचाने के लिए पंजाब चावल निर्यातक संघ ने कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद विकास प्राधिकरण को पत्र लिखा है। वैश्विक खरीदारों के दूरी बनाने से बासमती चावल की निर्यात कीमतें सरकारी न्यूनतम स्तर से नीचे गिर गईं। रिपोर्ट के अनुसार बासमती चावल का निर्यात मूल्य सरकार की ओर तय न्यूनतम निर्यात मूल्य 950 डॉलर प्रति टन से काफी नीचे गिरकर 800 से 850 डॉलर प्रति टन हो गया है। कम कीमतों के बावजूद वैश्विक खरीदार दूरी बनाए हुए हैं। इस स्थिति के चलते निर्यात उठान नहीं हो पा रहा है। बासमती चावल का निर्यात उठान कम होने से घरेलू कीमतें भी पचहत्तर रुपये प्रति किलोग्राम से गिरकर पैंसठ रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई हैं। निर्यातकों ने कहा कि आयात करने वाले देशों ने सरकार द्वारा पिछले अगस्त में एमईपी को बढ़ाकर 1200 डॉलर प्रति टन करने और फिर अक्टूबर में इसे घटाकर 950 डॉलर प्रति टन करने से पैदा हुई अनिश्चितता के बाद जल्दबाजी में भारत से अच्छी मात्रा में बासमती चावल खरीदा था, जबकि बाद में विदेशी खरीदारों ने पाकिस्तान से चावल की खरीद कर ली। भारत में बासमती चावल का ज्यादा की ज्यादा खपत नहीं है। इसे मुख्य रूप से विदेशी बाजारों के लिए निर्यात किया जाता है। आमतौर पर भारत सालाना लगभग पैंसठ लाख टन टन बासमती का उत्पादन करता है। इसमें से लगभग 50 लाख टन चावल का निर्यात किया जाता है। बाकी 5 लाख टन की खपत घरेलू स्तर पर की जाती है और बाकी 10 लाख टन के करीब आगे के लिए स्टॉक करके रखा जाता है। Bureau report, Market Times TV.